नमस्कार दोस्तों, सुशांत सिंह राजपूत मामले की एक महत्वपूर्ण कड़ी और वो कड़ी है Rhea chakraborty. Rhea chakraborty जो कि एक हफ्ता पहले, यानी कि सुशांत का जब डेथ हुआ वो तेरह जून की रात, और उसके करीब एक हफ्ते पहले दिशा सालियान का मामला हुआ था। दिशा सालियान के मामले में ये कहा जा रहा था कि वो पार्टी एक बड़े कलाकार के घर पे हुई और उस पार्टी में कई बड़े राजनेता भी शामिल रहे। लेकिन इन दोनों घटनाओं के एक हफ्ते पहले Rhea chakraborty जिस प्रकार से आकर के सुशांत सिंह राजपूत के घर से इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस सारा लेकर के जाती है, लड़ाई झगड़ा करके जाती है और उस इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस में मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप्स, टैबलेट्स, ये सारे जितने डिवाइसेस थे वो लेकर के जाती हैं और उसके बाद वो सुशांत सिंह राजपूत का नंबर ब्लॉक कर देती हैं। यहाँ तक कि कई पासवर्ड्स थे वो सब कुछ लेकर के जाना। और जब ये बातें खुल कर के सामने आई कि एक हफ्ते पहले लड़ाई झगड़ा हुआ, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस लेकर के गई है, तो वो सारी चीज़ें हुआ क्या? क्या इन सारी चीज़ों को जब्त किया गया, इन सारी चीज़ों की जांच हुई और इन सारी चीज़ों के जांच होते ही बहुत कुछ मिल सकता था, शायद मिला भी होगा, लेकिन हम लोग सिर्फ इंतज़ार कर रहे हैं। हमें नहीं पता कि आखिर इस मामले में हो क्या रहा है। Rhea chakraborty आराम से बाहर घूम रही है और Rhea chakraborty के ऊपर कोई भी कार्रवाई नहीं हुई है, कोई भी ऐसी उसके ऊपर एक्शन नहीं हुआ है जिससे हम कह सकते हैं कि Rhea chakraborty इस मामले में दोषी है और इस मामले में Rhea chakraborty कहीं ना कहीं अपने आप को शर्मिंदा महसूस कर रही है या पछतावा हो रहा है। कोई भी लिंक नहीं, कोई भी बात नहीं, कोई भी सूचना नहीं। Rhea chakraborty आराम से अपनी लाइफ को जीने की कोशिश कर रही है और जी भी रही है। तो ऐसी ऐसी जो चीज़ें हैं, पॉइंट्स हैं, इन पॉइंट्स पे कोई ध्यान नहीं दे रहा है और आराम से छोड़ दिया गया है। जो भी दोषी हैं वो घूम रहे हैं मार्केट में बाहर और अपने लाइफ, अपने कैरियर bollywood के अंदर अपना समय बिता रहे हैं। ये सबसे बड़ी दुखद बात है कि एक उभरता हुआ कलाकार, एक टैलेंटेड व्यक्ति अब इस दुनिया में नहीं है, लेकिन दूसरी तरफ उनके जो गुनाहगार हैं, जिन पे शक है, वो अपने आप को बहुत ही खुलेआम बाज़ारों में घूम रहे हैं, बहुत ही खुलेआम bollywood में काम कर रहे हैं। इससे बड़ा दुख की बात और कुछ नहीं हो सकता हमारे देश के लिए, हमारी जनता के लिए, क्योंकि हम तो सिर्फ कानून पे भरोसा करते हैं और आज भी इंतज़ार कर रहे हैं कि कानून हमें न्याय देगा, लेकिन कब इसका कुछ नहीं पता।